नमस्कार दोस्तों, coal India लिमिटेड शेयर ने इस जोन में अपना 52 वीक हाई प्राइस बनाया था और दोस्तों उसके बाद हमें इस शेयर में वापस से एक लगातार गिरावट देखने को मिली है और कुछ ही समय में ये शेयर हमें 10 प्रतिशत से भी ज़्यादा नेगेटिव में आते हुए देखने को मिला है। तो दोस्तों आज के वीडियो में मैं करने वाला हूँ coal India लिमिटेड शेयर का technical analysis और हम देखेंगे कि इस शेयर में एक धमाकेदार तेज़ी कब आएगी, इस स्टॉक में क्या अभी खरीदारी करने का ये सही मौका है या फिर ये कोई धोखा है, और अंत में डिस्कस करेंगे कि ये शेयर हमें शॉर्ट टर्म में कौन से टारगेट्स अचीव करता हुआ दिखाई दे सकता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले अगर बात आती है इस शेयर में रेजिस्टेंस की, तो आप देखो कि 183.10 का लेवल, ये लेवल इस शेयर के लिए एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। आज इस शेयर ने इसी लेवल पर अपनी ओपनिंग दिखाई थी, पर उसके बाद इस शेयर ने इसी लेवल पर रेजिस्टेंस फेस की और फिर हमें गिरावट देखने को मिली थी और इसी वजह से आज के ट्रेडिंग सेशन में हमें इस शेयर में एक बेरिश कैंडल फॉर्म होते हुए देखने को मिला है। दोस्तों अगर बात आती है ये लेवल रेजिस्टेंस क्यों बना, तो उसका सिंपल लॉजिक है कि दोस्तों पहले इस शेयर ने इस लेवल पर सपोर्ट लिया था और अब ये शेयर इसके नीचे आ गया, इसके लिए ये लेवल एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। अगर बात आती है इस शेयर में कुछ नए सपोर्ट लेवल्स की, तो यहाँ पर 177 रुपीज़ का लेवल एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट है, क्योंकि आज के ट्रेडिंग सेशन में इस शेयर ने इसी लेवल पर सपोर्ट लिया। अगर ये शेयर इस सपोर्ट को तोड़ देता है तो चांसेस है कि इस शेयर में यहाँ से और गिरावट देखने को मिल सकती है और उसके बाद जो अगला सपोर्ट है वो है 162 का लेवल। यहाँ पर आप देख सकते हो ये वाला लेवल इस शेयर के लिए पहले भी एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट था। दोस्तों आइए अब हम देख लेते हैं शेयर में कुछ इंपॉर्टेंट टेक्निकल इंडिकेटर्स, जैसे कि R S I relative strength index और एम ए सी डी हमें क्या सिग्नल दे रहे हैं। तो यहाँ पर दोनों इंडिकेटर अप्लाई हो चुके हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों एम ए सी डी में हमें लगातार नेगेटिव हिस्टोग्राम जनरेट होते हुए दिखाई दिए हैं, मतलब यहाँ पर जो एम ए सी डी है वो अभी बेरिश हो गया है। अगर बात आती है आर एस आई की, तो यहाँ पर आप देख सकते हो रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स 50 के नीचे आ गया है, 55 के नीचे भी आ गया है। यहाँ पर आर एस आई का वैल्यू अभी बेरिश हो गया है, 53 तक आ गया है। दोस्तों यहाँ पर आर एस आई का अगर हम ट्रेंड देखें तो लगातार एक अप ट्रेंड के बाद ऐसा लग रहा है कि आर एस आई एक डाउन ट्रेंड में जा रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों दोनों टेक्निकल इंडिकेटर फिलहाल तो मुझे बेरिश दिखाई दे रहे हैं। अगर बात आती है इस शेयर में खरीदारी करने की, तो दोस्तों यहाँ पर सिंपल लॉजिक है, अगर ये शेयर अपना ये रेजिस्टेंस ब्रेक करता है तो इस शेयर में तेज़ी आएगी। इसलिए दोस्तों अगर आपको इस शेयर में बाइंग करनी है तो तभी बाई करो जब ये शेयर 183.50 के ऊपर जाता है और उसके ऊपर थोड़ी देर टिक जाता है। तो दोस्तों उसके बाद हम इस शेयर में बाइंग कर सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों जो मेरे शॉर्ट टर्म टारगेट्स रहेंगे इस शेयर में वो रहेंगे टू हंड्रेड रुपीज़ से लेके टू ट्वेंटी फाइव रुपीज़ तक के।
दोस्तों, यहाँ पर अगर आपको स्टॉप लॉस लगाना है तो आप इस शेयर में 175 का स्टॉप लॉस लगा सकते हो। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि इससे मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। और दोस्तों, ये वीडियो एक एजुकेशनल वीडियो था, इसलिए इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। धन्यवाद।